सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को, बेल आइकन प्रेस कर ले जीएसटी इनकम टैक्स वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to our YouTube channel. Last time हमने एक वीडियो बनाया था कि डिपार्टमेंट ने हमारा जीएसटी नंबर कैंसिल कर दिया। रीजन चाहे रिटर्न फाइलिंग हो या प्लेस का फिजिकल वेरिफिकेशन ना हो पाया हो या टैक्स का पेमेंट हो, कुछ भी हो, डिपार्टमेंट ने सुमोटो हमारा जीएसटी नंबर कैंसिल कर दिया और गवर्नमेंट ने हमें उसमें टाइम दे दिया। जब भी department suo motu GST number cancel करता है तो असेसी के पास एक पावर आ जाती है कि वो रेवोकेशन का एप्लीकेशन फाइल कर सकता है, रीजनेबल ग्राउंड दे के अपना जीएसटी नंबर दोबारा एक्टिवेट कर सकता है। तो उसके लिए असेसी के पास जनरली थर्टी डे का टाइम होता है और स्पेसिफिक परमिशन मिलने के बाद सिक्सटी डे, टोटल नाइन्टी डे होते हैं। तो हमने इस वीडियो में ये कहा था कि गवर्नमेंट ने इस टाइम को, जैसे कि नोटिफिकेशन हमारे सामने ओपन है, in view notification fourteen twenty twenty one dated first of May, कि ये टाइम वन एटी डे हो गया और पंद्रह जून तक हम ये फाइल कर सकते हैं। तो इसमें कहीं ये लिखा नहीं हुआ कि कौन सी रेवोकेशन का एप्लीकेशन फाइल हो सकता है। तो हमने यही माना था कि कोई भी जीएसटी नंबर जो सुमोटो कैंसिलेशन हुआ है डिपार्टमेंट की तरफ से, उसका रेवोकेशन का एप्लीकेशन हम फाइल कर सकते हैं। लेकिन आज जीएसटी साइट पे और नया नोटिफिकेशन आया इसके रिगार्डिंग, और ये कहता है कि सेम नोटिफिकेशन नंबर है जो लास्ट नोटिफिकेशन था और डेट चौदह मई, चौदह बटे दो हज़ार इक्कीस, इसमें सत्रह मई और नोटिफिकेशन सेम है, डेट भी सेम है। ये क्या कहता है, the timeline for filing the application for revocation of cancellation has been extended. Date extend करी है फॉर दो किन के लिए, जिनका रेवोकेशन का एप्लीकेशन फाइल होना था पंद्रह अप्रैल से तीस मई के बीच में, पीछे वाले नहीं आएंगे। लास्ट वीडियो में हमने ये बोला कि पीछे वाले हर कोई कवर है, तो आज गवर्नमेंट ने उसको गाइडलाइन में चेंज कर रखा है कि जिनका GST REVOCATION एप्लीकेशन पंद्रह अप्रैल से तीस मई के बीच में फॉल कर रहा था, वो अब अपनी रेवोकेशन का एप्लीकेशन इकतीस मई तक फाइल कर सकता है। यहाँ भी चेंज है, फाइलिंग वाला भी चेंज है, डेट भी चेंज कर दी। पहले पंद्रह जून तक का टाइम था, अब उसको इकतीस मई कर दिया। तो ये थोड़ा सा गवर्नमेंट की तरफ से हरासमेंट है कि रेवोकेशन का एप्लीकेशन तो सबका फाइल होना ही चाहिए था, लेकिन आज गवर्नमेंट ने इसको चेंज कर दिया। तो पंद्रह अप्रैल से पहले जिनका अगर जीएसटी नंबर कैंसिल होकर और नाइन्टी डे कंप्लीट हो गए, तब उनके पास कोई अल्टरनेट नहीं है। हाँ, पंद्रह अप्रैल से तीस मई वालों के पास अब तक ऑप्शन है कि GST number suo motu cancellation है और उनका नाइन्टी डे का टाइम पीरियड पंद्रह अप्रैल से तीस अप्रैल के बीच, तीस मई के बीच में फॉल कर रहे हैं, तो वो अपना रेवोकेशन का एप्लीकेशन फाइल कर ले और अपना जीएसटी नंबर एक्टिवेट कर ले। Thank you for watching the video.